Jan Uday में आज देखिए भारत के साथ रिश्तों की 29वीं एनिवर्सरी पर हुआ ब्लास्ट, देश के तिरसठ एयरपोर्ट पर हाई अलर्ट। स्वागत है आपका जन उदय में, मैं हूँ आशा शर्मा। इजराइल धमाके पर चर्चा होगी आज जन उदय में, लेकिन सबसे पहले हेडलाइंस। आगरा हाईवे पर बस और ट्रक में भीषण टक्कर, 10 यात्रियों की मौत, 20 से ज्यादा घायल। टिकैत के आंसुओं ने किसान आंदोलन में फूकी नई जान, गाजीपुर बॉर्डर पर पहुँची हजारों की भीड़। आज सद्भावना दिवस मनाएंगे किसान, दिन भर रखेंगे उपवास, पंजाब हरियाणा से दिल्ली तक करेंगे कूच। टॉप 15 संक्रमित देशों की सूची से भारत हुआ बाहर, देश में तीन गुना तेजी से रिकवर हुए मरीज। ट्रैफिक नियम तोड़ने पर रोका तो तानाशाह गद्दाफी की बहू ने कार से पुलिस और लोगों को रौंदा। आ गई KGF चैप्टर 2 की रिलीज डेट, पर्दे पर राम-सीता बनेंगे ऋतिक और दीपिका। भारत के साथ रिश्तों की 29वीं एनिवर्सरी पर हुआ ब्लास्ट, देश के तिरसठ एयरपोर्ट पर हाई अलर्ट। इन्हीं कुछ मुद्दों पर बात करेंगे आज जन उदय में। दिल्ली में इजराइल दूतावास के पास शुक्रवार को, शुक्रवार शाम को करीब 5 बजे ब्लास्ट हुआ। दूतावास की इमारत, इमारत से करीब 150 मीटर की दूरी पर हुए ब्लास्ट में कोई घायल नहीं हुआ, लेकिन आसपास खड़ी 4 से 5 गाड़ियों को नुकसान पहुंचा है। इजराइल ने इसे आतंकी हमला करार दिया है। ब्लास्ट को लेकर चिंता इसलिए भी बढ़ गई क्योंकि शुक्रवार को ही भारत इजराइल के कूटनीतिक रिश्तों की 29वीं सालगिरह थी। दिल्ली में हुए धमाके के बाद केंद्रीय मंत्री अमित शाह ने सुरक्षा अधिकारियों के साथ बैठक की है। बैठक में सुरक्षा और खुफिया एजेंसियों में आला अधिकारियों, आला अधिकारी भी मौजूद थे। बैठक में दिल्ली पुलिस को इस मामले में जल्द अपनी तफ्तीश पूरा करने के निर्देश दिए गए। साथ ही खुफिया एजेंसियों को हर संभव मदद मिली पुलिस को मुहैया करवाने का निर्देश दिया गया है। गृह मंत्री शनिवार को भी बैठक कर सकते हैं। दिल्ली में किसानों के जा-, जारी प्रदर्शन और आज शाम हुए धमाके के बाद केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कल शनिवार को अपना बंगाल दौरा रद्द कर दिया है गया है। विस्फोट स्थल से एक लिफाफा बरामद हुआ है जिस पर इजराइल दूतावास का पता लिखा है, जिसकी जांच पुलिस कर रही है। इजराइल दूतावास के बाहर हुए धमाके के बाद दिल्ली पुलिस हाई अलर्ट पर है। जानकारी के मुताबिक इस धमाके के लिए अमोनियम नाइट्रेट का इस्तेमाल किया गया। साथ में यह भी कहा जा रहा है कि यह विस्फोट किसी बड़ी साजिश का हिस्सा हो सकता है। वहीं मुंबई पुलिस भी इस घटना के बाद हाई अलर्ट पर है और पूरे शहर में सुरक्षा बढ़ा दी गई है। साथ में इसमें यह भी कहा गया है कि दिल्ली में हुआ ये धमाका बस एक ट्रेलर है। इस लिफाफे में कासिम सुलेमानी की मौत का बदला लेने की बात कही गई है। बता दें कि कासिम सुलेमानी ईरान सेना के जनरल थे, जिन्हें अमेरिका में एयर स्ट्राइक पर मार दिया गया था। जनरल कासिम सुलेमानी ईरान की एजेंट फोर्स के जनरल थे। फिलहाल के लिए इस खबर में बस इतना ही। आगे की खबरों के लिए जुड़े रहें Jan Uday के साथ।
Please like, subscribe our channel Jan Uday and hit the bell icon.